नमस्कार पानी के लिए आक्रोशित महिलाओं का बताना था कि वेह लोग रायपूर पंचायत के वार्ड संख्यादों में स्थाई रूप से निवास करती हैं। विगद एक महा से उन लोगों को पीने का पानी नहीं मिल रहा है। जिसके कारण वह लोग अपनी जान खत्रे में डाल कर तीन रेलवे ट्रैक को पार करके उज्जिहार्पूर रेलवे स्टेशन से पानी लाने के लिए जाते हैं। कभी-कभी उज्यारपूर रेलवे स्टेशन पर तैनात रेल पुलिस के द्वारा उन लोगों को भगा भी दिया जाता है। कभी-कभी तो उनके बच्चे भी उन लोगों के पीछे-पीछे रेलवे ट्रैक पर चले जाते हैं, जिसके कारण हमेशा खत्रा बना रहता है। हाला कि इस दोरान बी-पी-आरो उज्यारपूर प्रभात रंजन कार्यालेद पर मौझूद नहीं थे। पूछे जाने पर कार्यालेद के एक अर्मी ने बताया कि बी-पी-आरो सरजिला मिटिंग में गए हुए हैं। वहीं उज्यारपूर प्रखंड विकास पदादिकारी उज्यारपूर ने बताया कि मामले को लेकर वरिये पदादिकारी को पत्राचार किया जा रहा है। जल्द ही इस परिशानी को दूर कर दिया जाएगा। वही पी-चैडी विभाग की जेई गणीता कुमारी का बताना है कि एकस और एचपी का समरुशेबल लगा हुआ था जो जल गया है। ततकाल साथ एचपी के शमरुशेबल से जल की आपूर्ती की जा रही है। लेकिन कुछ स्थानिये लोगों के द्वारा पाइपलाइन में मोटर लगा कर पानी खीच लिया जाता है जिससे बांकी लोगों को परिशानी होने लगती है। हाला कि उन्होंने इसकी जानकारी लिखित रूप में विभाग को उपलब्द करा दिया है। आदेश मिलते ही उस पर काम शुरू कर दिया। जाएगा। इस दोरान मौके पर अनिता देवी, पूनम देवी, हिरा देवी, मेगनी देवी, बरती देवी, विभा देवी, रग महिना से, ताहरा भी पानी कहां से लग पिए ची जाएगा। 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 जाएगा।